दोस्तों, गर आपका अभी इलेक्टरिक स्कूटर लेने का प्लैनिंग है, अंडर वन लाक रूपिज में ट्रस्टेड ब्रैंड की इलेक्टरिक स्कूटर चाहिए, जिससे की टीवेस हो गई, हिरो मोटर कॉप हो गया, बजाज हो गया, जो लॉंग टाइम तक चल सके कम प्र तो डिटेल में वीडियो रहने वाले, इन दोनों अपडेट के उपर हम बात करने वाले है, एंड इसके उपर रिसेंटली काफी आर्टिकल भी आ चुके, तो चली गाइज, विदर इन्वेस टाइम, लेट स्टार्ट इस वीडियो, सबसे पहले बजाज के बात करें तो अपडेट के बारे में, इसके उपर के आपडेट के बारे में, तो बजाज के जो CEO है, राकेश शर्मा, इन्होंने अंडर वन लाक रुपीज में अपना इलेक्रिक स्कूटर लेकर आएंग ऐसा बोला है, क्योंकि एक्सपैंडिंग करने वाले है, लाइन अप इन का, उन्ह अबी जो है, नया सबसीडी का रूल आया है, जिसमें तो सबसीडी आधी हो चुकी है, एक लाक के अंदर कोई भी एवी देखने को नहीं मिलती, अगर नॉर्मल फीचर चाहिए, 100 किलोमेटर तक रेंज चाहिए, बेस्ट फैमिली स्कूटर चाहिए, तो आपके लिए पर अपने देखा भी होगा, जिसकी प्राइसिंग आभी के मॉडेल से कम हो सकती है, इसके पीछे क्या रिजन होगे, वो भी हम आगे बात करेंगे, लेकिन अंडर वन लाक रुपीज में हम इसको लेकर आएंगे, असा बजाज केसी वो ने कहा है, क्योंकि मैं 100% ली शूर क कैसे बोल सकता हूँ, सबसे पहले इसमें फीचर काफी कम होगे, इसकी वज़े से 5-10 हजार का लेस देखने को मिलेगा, सेकेंड इसमें BLDC मोटर होगी, जैसे कि अगर काफी कस्टमर की रिक्वाइरमेंट होती है, कि उनका बजट काफी टाइट है, कम बजट में अच्छी इलेक्टरिक स्कूटर चाहिए, अगर वो नॉर्मल अच्छे से यूज़ करेगे, तो BLDC मोटर भी अच्छी होती है, जिनको PMSM मोटर लेना है, उनके लिए अल्रेडी इलेक्टरिक स्कूटर है चेतक, लेकिन जिनको BLDC मोटर में कम बजट में चाहिए, तो उनके लिए नय इलेक्टरिक स्कूटर जो की इंडियन मार्केट में सभी यूजर जो है इसको अफट कर पाए, जिसकी रिक्वायरमेंट इंडिया में कोई भी नहीं देख रहा है, और इन्होंने बोला कि अभी जो है 200 सिटीज पर डिलर्शिप अविलेबल है, नेक्ट 6 मन्त में इसके 500 सि बताइए, और मेरी सबसे गाइस बजाज ने काफी अच्छा काम किया है, अंडर वन लाक रुपीज में बेस्ट इलेक्टरिक स्कूटर जिसमें मेटल बॉड़े रहने वाली है, अच्छी कासी सिर्वेस रहेगी और बजाज ब्रैंड जो है काफी बड़ा ब्रैंड है, तो ब्रैंड वैल्यू भी रहने वाली है, लांग टाइम के लिए अगर इलेक्टरिक स्कूटर लेनी है, तो बजाज आपके लिए बेस्ट आफशन हो सकता है आने वाले टाइम में, और अगर सेकेंड अपड़ेट के बारें बात करें तो बजाज की फर्स C&G बाइक भी आने ही आती है, अभी बाइक में आएगी तो काफी कस्टमर इसके तरफ एट्रेक्टिव हो सकते हैं, तो इस साल का बजाज का फोकस दो प्रोड़क्ट पर है, फर्स C&G बाइक एंड सेकंड जो है, अंडर वन लाक रुपीज में बजाज की चैतक इलेक्टरिक स्कूटर को लां आप सभी के लिए हमने काफी मेहने से वीडियो बनाईए, वीडियो अची लगी तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए, और काफी यूजर जो है चानल को सब्सक्राइब नहीं करते, सब्सक्राइब और बेल को ओल कर दो दो दोस्तों, डेली आपके लिए से अपडेट जो इलेक्टरिक स्कूटर की इलेक्टरिक बाइक की हम लेकर आते रहते हैं